<laughs> अरे काहे का राजा, कौन से राजा? अरे क्यों समझा रहा है, सारे खाने की औकात नहीं है, राजा के बात बताता है। अरे बहुत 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 देखे, बहुत देखे तेजी से है। अरे क्यों समझा रहा हूँ, ले अपना आलू में तेरे आलू नहीं खाना।
नाना याद रखो, हम हम हैं, और मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि हमारे खेत में अगर आलू खरीदने आए हो तो सर झुका के और इज्जत के साथ आओ, क्योंकि हम आज भी राजा हैं, थे और रहेंगे भी।
जले को आग कहते हैं, बुझे को राख कहते हैं। याद रखो, अभी जो शख्स हमसे मिलने आया है उन्हें bhaukaal TV कहते हैं। shahrukh khan और गुलशन ग्रोवर दोनों मतलब सब्जी बेचने के लड़ रहे हैं।
हाँ। अरे वाह गजब। हाँ हाँ, shahrukh khan और गुलशन ग्रोवर सब्जी के लड़ रहे हैं।
हाँ, तो किस तरह रिएक्शन होगा? हाँ, सब्जी के लड़ रहे हैं।
हाँ। अभी हमारे साथ एक ऐसे शख्स मौजूद हैं जो पिछले कुछ महीनों पहले बहुत ही जबरदस्त तरीके से वायरल हुए थे और वायरल करने वाले शख्स थे डिजिटल मीडिया के जाने माने पत्रकार मनीष कश्यप। वो शख्स हैं दीपक रिक्शा वाला जी। आइए, तो दीपक रिक्शा वाला हमारे साथ मौजूद हैं। ये एक्चुअली बिहार की राजधानी पटना में रिक्शा चलाते थे पहले, लेकिन ये रहने वाले हैं प्रॉपर झारखंड के। तो इनके गांव में हम लोग आ गए हैं कि वायरल होने के बाद ये गुमनामी का जीवन कहाँ जी रहे हैं, वायरल होने के बाद आखिर इनकी लाइफ स्टाइल कैसी है, अभी आखिर क्या करते हैं, इनका कोई बीच में वीडियो नहीं आता। आपको बता दें कि ये मिमिक्री करते हैं, अलग अलग आर्टिस्टों की आवाज़ें निकालते हैं और बहुत तरह का आवाज़ निकालते हैं और बहुत ही ज़्यादा चर्चा में बने थे, मतलब बहुत ही ज़्यादा चर्चा में बने थे। तो दादा जोहार और स्वागत है आपका।
हाँ हाँ, जोहार, जय जय जोहार झारखंड।
कैसे हैं दीपक जी?
हाँ, I am fine.
Fine. और इंग्लिशो लपेटते हैं का जी?
हाँ। हाँ, एट क्लास पढ़े हैं ना, जबरदस्त पढ़े हैं।
अच्छा अच्छा, एट क्लास तक जबरदस्त पढ़े हैं।
हाँ हाँ हाँ।
अच्छा दीपक जी, मनीष भैया आपको वायरल किए थे कुछ महीना पहले, उसके बाद वायरल हुए, बड़ी जबरदस्त तरीके से वायरल हुए, पूरा देश में आपका चर्चा होने लगा था कि अरे भाई रिक्शा वाला इतना टैलेंटेड कैसे हो गया।
हम्म हम्म।
लेकिन बीच में अचानक कुछ पत्रकार लोग आया, आपके ऊपर हमला बोल दिया, झूठा सूठा खबर दिखा दिया, उसके बाद आप गायब हो गए।
हाँ, पता देखिए, जब आगे बढ़ने लगे ना तो कुछ पत्रकार ऐसे हैं, उन लोगों को लगा कि कहीं रिक्शा वाला आगे ना बढ़ जाए, इसलिए इनका टांग खींचो।
हाँ। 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 हाँ।
और मैं एक गरीब रिक्शा वाला था, मुझे इन सब का जानकारी नहीं था।
हम्म।
लेकिन मनीष भैया जब हमको मोबाइल दिए थे, देखिए मोबाइल यहाँ मैं लेकर आया हूँ, ये हाँ, ये मनीष भैया हमको मोबाइल दिए थे और मेरा यूट्यूब चैनल भी बनवा दिए थे।
हाँ। अच्छा, मनीष भैया वाला मोबाइल है। हाँ। हाँ।
तो मैं उतना पढ़ा लिखा हूँ नहीं, तब मनीष भैया ने कहा कि दीपक जी अब मैं आपका इंटरव्यू ले लिया हूँ, अब आपके कुछ मीडिया वाले ऐसे आएंगे जो पक्ष में भी चलाएंगे न्यूज और विपक्ष में भी चलाएंगे, इसलिए आप झेलने के लिए तैयार हो जाइए।
हम्म। हम्म।
हम कहे मनीष भैया अब जो होगा देखा जाएगा, अब हम क्या करें।
अच्छा, इतना ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से आप वायरल हुए, उसके बाद आप जैसे कि आर्टिस्ट है बता रहे हैं खुद ही, आपको लोग बुलाते नहीं हैं, जैसे शादी में अलग अलग प्रोग्राम होता है, विवाह में, भोजपुरी फिल्म में, नागपुरी फिल्म में, खोरठा फिल्म, गाना वाना बनता है, कॉमेडी वीडियो हमारे यूट्यूब पे बन, बनाता है, तो वो लोग आपको बुलाता नहीं है?
यही तो हम चाहते हैं भैया। और हम आपको देखिए मंदिर के सामने बोल रहे हैं, अगर वो हमको पैसा नहीं भी देंगे ना, फिर भी हम काम करने के तैयार हैं। हमको ज़्यादा अमाउंट का राशि नहीं चाहिए, बस सब पेट भर जाए बस, हम ज़्यादा लोभी नहीं हैं।
मतलब जीवन चलता रहे बस।
हाँ, जीवन चल जाए।
ये बताइए कि वो कलाकारी तो उस समय आपको देखे थे लोग, लेकिन हमारे चैनल पे आप पहली बार इंटरव्यू हम आपका कर रहे हैं, तो आप किस टाइप का कलाकारी करते हैं, किस टाइप का मिमिक्री करते हैं, वो जरा दर्शकों को बताइए।
जरूर जरूर। तो सबसे पहले शत्रुघ्न सिन्हा का सुना जाए।
नहीं ले पहले ये बताइए कितने लोगों की मिमिक्री करते हैं?
मैं सौ प्लस का कर सकता हाँ, सौ प्लस का।
सौ प्लस लोगों का मिमिक्री करते हैं। तो मतलब इंसान का मिमिक्री करते हैं कि जानवरों का भी?
<laughs> जानवर का बचपन में किया करता था, लेकिन मैं भैया bhaukaal TV वाले से बोल रहा हूँ, मैंने जिंदगी में आज तक प्रैक्टिस ही नहीं किया बिना प्रैक्टिस का।
हाँ। हाँ। अच्छा, बिना प्रैक्टिस के?
अगर आप जैसे भी कहिएगा कि मनमोहन सिंह का निकालो तो भैया उसके लिए मुझे प्रैक्टिस करना होगा, लेकिन मैं जिन कलाकारों का बिना प्रैक्टिस के निकालता हूँ, कभी जिंदगी में एक बार भी प्रैक्टिस नहीं किया।
हाँ। हाँ। हम्म। अच्छा, बिना प्रैक्टिस के आप इन कलाकारों की आवाज निकालते हैं।
हाँ हाँ, बिना प्रैक्टिस का।
वाह, काबिले तारीफ है। तो शत्रुघ्न सिन्हा का ये सुनाने वाले हैं दीपक रिक्शा वाला जी, उनका मिमिक्री करने वाले हैं जी।
सुना जाए।
हाँ।
जले को आग कहते हैं, बुझे को राख कहते हैं। याद रखो, अभी जो शख्स हमसे मिलने आया है उन्हें bhaukaal TV कहते हैं। याद रखो, बचपन में तुम एक कॉमिक्स पढ़ा करते थे, भोकाल की तलवार, लेकिन क्या नाम है भोकाल। जय हिंद, जय भारत।
वाह गजब यार, ये तो ऐसा लग रहा है इनको अगर हम नहीं देखते, सिर्फ आवाज सुन रहे होते कि सही में शत्रुघ्न सिन्हा ही जो है bhaukaal TV के बारे में बोल रहे हैं। ये तो सिन्हा जी थे। और आपका फेवरेट जो आपको लगता है कि यार इसका मैं सबसे अच्छा करता हूँ?
मैं अच्छा तो सभी का करता हूँ।
जी।
अब ऐसे मैं मिथुन चक्रवर्ती का सुनाना चाहता हूँ।
हाँ बिल्कुल सुनाइए।
हाँ, मिथुन चक्रवर्ती वो क्या कहेंगे। अरे वाह वाह जॉनी वाह, अरे याद रख, अरे जब पंद्रह साल का था ना तब से पटना में बीस साल रिक्शा चलाया, लेकिन फायदा क्या हुआ? अरे मनीष कश्यप आए, इंटरव्यू लिए, वायरल किए, लेकिन धिक्कार है, अरे अपन को आज तक काम नहीं मिला। लेकिन मनीष भैया आप वीडियो में ये बोलते हैं कि दीपक रिक्शा वाला स्टार बन गया। अरे काहे का स्टार? अरे मैं स्टार वास्टार कुछ नहीं हूं, मैं तो हो गया बेकार।
वाह गजब, मिथुन चक्रवर्ती की आवाज में जो है ये अपनी आप बीती बता दिए। सही बात है, ये इतना ज्यादा वायरल हुए उसके बाद जो है आज अपनी लाइफ वही जी रहे हैं। अभी बालू ढो रहे थे, घर बना रहे थे अपना, सोचिए मिट्टी वाला घर गिलावे पे, कितनी दुख की बात है। चलिए मिथुन हो गया, और सनी देओल का?
सनी देओल और राजकुमार का सुना जाए।
हाँ।
हाँ, सनी देओल। मुन्ना ना मुन्ना, मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा मुन्ना, तेरा भाई जिंदा है मुन्ना, टेंशन मत लेना मुन्ना, तुम्हें कातिया के पास नहीं जाना है। अब हमारे राजकुमार साहब।
वीर सिंह, याद रखो, जब बड़ा भाई जिंदा है तब छोटे को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी मेरे हड्डियों में दम है और जब तक हमारे शरीर में खून रहेगा तब तक मैं संघर्ष करके तुम्हें पढ़ाऊंगा, क्योंकि हम आज भी रिक्शा वाला हैं, थे और रहेंगे भी।
वाह गजब अद्भुत। दीपक जी ये बताइए कि जो फेमस कलाकार हैं उनका मिमिक्री करते हैं, तो जैसे ये मिमिक्री करने के लिए सेम टू सेम आप आवाज निकाल रहे हैं, तो आदमी ना सीखता है या मतलब कुछ टेक्निक होता है, तो आप कैसे इतना आवाज निकाल लेते हैं?
मैं बचपन से निकालता हूँ, मेरे पास तो ये तो मनीष भी अब मोबाइल दिए हैं। मैं 35 साल की अवस्था में पहली बार मोबाइल देखा हूँ।
अच्छा, 35 साल की अवस्था में पहली बार मोबाइल देखे हैं?
हाँ, पहली बार देखा हूँ। और ये इसी मोबाइल से जब लाइट उठ कट जाता था तो घर में मट्टी का गिलवा ढोया करता था।
हम्म।
<laughs> अब देखिए मुझे रजा मुराद का आवाज़ बेहद पसंद है।
अच्छा। हाँ, राजा मुराद का, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ
हाँ, रजा मुराद का आवाज़ बहुत पसंद है और गुलशन ग्रोवर का मैं सुनाना चाहता हूँ रजा मुराद का।
हाँ बिल्कुल।
याद रखो, ऐसा करो कि तुम तो चाची चले जाओ, वहां एक न्यूज चैनल वाला है वह जिसका नाम bhaukaal TV है, उससे कहना कि रजा मुराद अभी खैनी खानी खैनी खा रहा है, समझा? याद रखो, अपन का नाम रजा मुराद है।
<laughs> वाह गजब।
अब हमारे shahrukh khan, shahrukh khan और गुलशन ग्रोवर दोनों मतलब सब्जी बेचने के लड़ रहे हैं।
हाँ हाँ। अरे वाह गजब। हाँ हाँ, shahrukh khan और गुलशन ग्रोवर सब्जी के लड़ रहे हैं।
हाँ, तो किस तरह रिएक्शन होगा? हाँ, सब्जी के लड़ रहे हैं।
हाँ।
बैटमैन, और सुबह से अपन यहाँ भिंडी ला कर रखा है तो चाची के बाजार में, लेकिन अभी तक भिंडी क्यों नहीं बिक रहा है? और अपन का अगर माथा गर्म हो गया ना तो सारा भिंडी को फ्राई करके खुद खा लूंगा। उधर shahrukh khan आ रहा है, अरे अरे टेंशन क्यों लेता है, मैं आ गया ना। अरे बोल कितना कीमत है तुम्हारी भिंडी का? अरे सारा का सारा भिंडी खिला खिला खा लो, खरीद लूंगा। और उसके बाद, उसके बाद, अरे उसके बाद सिमरन का खिलाऊंगा, क्योंकि बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है। ए, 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 टेंशन नहीं लेने का।
<laughs> गजब अद्भुत यार, कमाल का टैलेंट है। और जरा जैसे ऐसा ही कुछ थोड़ा बताइए।
अब जैसे मान लिया जाए, जैसे आप लोग के यहाँ खोरठा भाषा चलता है, हाँ, तो मैं कोशिश करता हूँ कि एक डायलॉग खोरठा का भी हो जाए।
हाँ, खोरठा चलता है। हाँ हाँ बिल्कुल, खोरठा का जरूरी है।
हाँ, अब हमारे प्रेम साहब, प्रेम चोपड़ा साहब, हाँ हाँ, और वो अगर खोरठा में कुछ कहेंगे तो क्या कहेंगे?
हाँ, प्रेम चोपड़ा साहब, अरे गुंडा। हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल।
प्रेम साहब, प्रेम साहब का भी बहुत बड़ा नाम है। हाँ, प्रेम चोपड़ा। प्रेम नाम है हमर, प्रेम चोपड़ा। अब भोरे से हम घर नवा घर रहलियो, लेकिन तो की कैली, सारा छेगरी पटरू के हमर बरिया में घुसा देली। हमें तोरा कितना समझलियो, हमें तोरा इतना से प्रेम करइयो। प्रेम नाम है हमर, प्रेम चोपड़ा। कल तो चाची के लेलिए मैया खातिर भिंडी लावेला, लेकिन बप्पे हमरा बड़ी मारले, वो भी प्रेम से। अब बताओ नंगा नहते की आ निचोड़ते की आ प्रेम से।
अरे वाह गजब, ये तो खोरठा में कमाल मचा दिए, धमाल मचा दिए। मोदी जी का भी निकालते हैं। अरे बाप रे, मोदी जी का सुनना है जरा।
हाँ हाँ,
हाँ, मोदी जी खोरठा में कैसे बोलेंगे?
अब हमारे मोदी, हाँ हाँ
बोलेंगे तो ये जबरदस्त होने वाला है। मोदी जी पहली बार खोरठा में बोलने वाले हैं।
मित्रों, हमर प्यारा साथियों, याद रखिए, हमें एक बार जब घोरना घोरा हलियो, लेकिन हमर घोरनवा के फाड़ के छेगरिया घुस गया। लेकिन मित्रों टेंशन नहीं लेना है, हम लालू जी के बोले हैं, वो बकरी भगा रहा है। अब लालू जी खोरठा में क्या कहें, हट पगलेटे है का, बड़वा कहीं के, अरे लाट नुनू लठिया, आज इतना मार मारेंगे छेगड़ी गिला के कि सबके होशे बिगाड़ देंगे।
हाँ हाँ, खोरठा।
अरे लगल लगल झुलनिया में धक्का के पहुंच गए कहा तो चाची बाजार, समझे।
गजब, ये तो चाची के जवान है, जबरदस्त तरीके का मिमिक्री करते हैं। इनका मिमिक्री सुनने के बाद मैं कायल हो गया हूं, क्योंकि ये सौ से ज्यादा कलाकारों की आवाज निकालते हैं और हूबहू निकालते हैं और हूबहू निकाल के लोगों का मनोरंजन करते हैं। लेकिन दुर्भाग्य है, इतना सारा प्रोडक्शन हाउस है, भोजपुरी का, नागपुरी का, खोरठा का, इतने सारे कॉमेडी चैनल वाले हैं जो यूट्यूब पे, फेसबुक पे वीडियो बनाते हैं, लेकिन ऐसे होनहार कलाकार को वो लोग मंच नहीं देते हैं, ऐसे होनहार कलाकार को वो लोग अपने चैनल पर काम नहीं देते हैं। तो मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा कि ये लाख दो लाख रुपया नहीं मांगते हैं, इनका बस दाल रोटी चल जाए और ये अपने टैलेंट को लोगों को दिखाते रहे आपके माध्यम से।
अब मान लिया जाए देव साहब, देव साहब और दिलीप दिलीप कुमार, हमारे ट्रेजेडी किंग।
हम्म, हाँ जी, हाँ जी,
अब दिलीप कुमार, राजेश खन्ना, देव साहब, हाँ तीनों तीनों अगर, हाँ तीनों अगर कन्वर्सेशन करेंगे, मतलब समोसा के लिए, समोसा खाने के लिए, तो क्या कहेंगे?
अच्छा तीनों, अरे बाप, तीनों सुपरस्टार को एक में मिला दिए। हाँ। हाँ, अरे बाप, हाँ,
अरे भैया कमाल की बात करते हो, सुबह से भूखे हैं, एक फुट समोसा भी नहीं खाया और आप भी कमाल की बात करते हैं। जॉनी शायद तुम जानते नहीं कि समोसा मैं खिलाऊंगा, मेरे पास पैसा है, ये लो ये बीस रुपया लो और जाओ वेटर को कहो कि दो समोसा लेके आए और दिलीप कुमार को खिलाए। अरे भैया खिला दोगे तो बहुत बड़ा नाम होगा। ए पुष्पा, अरे टेंशन क्यों लेती है रे पगली, अरे अभी राजेश जिंदा है रे, अरे जाऊंगा सब्जी बेच के कमाऊंगा, तुमको दो समोसा जरूर खिलाऊंगा रे पगली, अरे टेंशन मत ले रे।
वाह गजब। देखिए दिलीप साहब, राजेश खन्ना और राजकुमार साहब देखिए कैसे अभी समोसा के लिए आपस में बातचीत कर रहे थे। अच्छा दीपक जी, आपका चैनल भी है क्या यूट्यूब पे?
मेरा चैनल है रिक्शा चालक दीपक शर्मा। हाँ हाँ
रिक्शा चालक दीपक शर्मा आपका चैनल है। कितना सब्सक्राइबर है?
हाँ, ट्वेंटी वन सब्सक्राइबर है।
इक्कीस गो।
हाँ हाँ हाँ, इक्कीस।
इतना ज्यादा वायरल हुए, इतना ज्यादा फेमस हुए, आपके मिमिक्री से लोग लाखों लाखों रुपया कमाया है बिहार में हमारे चैनल वाला, और आपका इक्कीस गो सब्सक्राइबर है जी।
तो भैया हमको लोग फ्रॉड समझ लिया है ना।
आपको फ्रॉड कैसे समझ लिया? आप तो अभी भी वैसा ही आए हैं, गमछा बनले हैं, बिना आयरन किया हुआ शर्ट पहने हैं, टूटा चप्पल पहने हैं।
हाँ क्या कीजिएगा, लोगों का थिंकिंग ऐसा है।
मैं तो यही कहता हूँ भैया कि एक बार हम पर भी पैसा लगाइए, हमको भी मौका देके देखिए।
हम्म।
मैं ज़्यादा पैसा का लालच में नहीं है, बस दाल रोटी चल जाए, बस यही बात है। मैं लास्ट में एक किसी और का गाया हुआ एक छोटा सा खोरठा सॉन्ग गाना चाहता हूँ जो मुझे फेवरेट है।
हाँ बिल्कुल। हाँ। हाँ बिल्कुल। हाँ बताइए।
हमर से तो लावली मिलाई के नजरिया, हमर से तो लावली मिलाई के नजरिया, दिलवा धड़काए दिलेंगे, दीवाना बनाए दिलेंगे, हाँ हाँ दिलवा धड़काए दिलेंगे, दीवाना बनाए दिलेंगे, हाँ हाँ दिलवा धड़काए दिलेंगे।
चलिए बहुत अच्छा। ये बताइए, नाना पाटकर का नहीं सुना है महाराज?
हाँ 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 लाइए।
नाना पाटकर का तो सबसे फेवरेट है जी मेरा, हम जबरदस्त तरीके से मारिएगा। हाँ
अब राजकुमार और नाना पाटकर एक साथ डायलॉग
हाँ। हाँ, क्या चीज के लड़ रहे हैं?
कन्वर्सेशन कर रहे हैं, वही आलू के लिए।
हाँ, किस चीज को लेकर? अच्छा, आलू के लिए। चलिए, नाना पाटकर और राजकुमार साहब आलू के लिए बातचीत कर रहे हैं।
हाँ।
चलिए।
नाना याद रखो, हम हम हैं और मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि हमारे खेत में अगर आलू खरीदने आए हो तो सर झुका के और इज्जत के साथ आओ, क्योंकि हम आज भी राजा हैं, थे और रहेंगे भी।
<laughs> अरे काहे का राजा, कौन से राजा? अरे क्यों समझा रहा है, सारे खाने की औकात नहीं है, राजा के बात में रहता है। अरे बहुत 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 देखे, बहुत देखे तेजी से है। अरे क्यों समझा रहा हूँ, ले अपना आलू में तेरे आलू नहीं खाना है। <laughs> साला घटिया आदमी कहीं के।
<laughs> गजब, अद्भुत है। आपको बता दें कि धनबाद जिले के तोपचांची में रहते हैं ये, और इनका आ, अभी मुझे लगता है कि अपना घर मकान है भी कि नहीं है, खुद बताएंगे। बताइए जरा उसके बारे में।
ना घर तो नहीं है, अब घर बना रहे हैं।
अच्छा, घर तो अभी गिलावा पे बना रहे हैं ना?
हाँ, यहीं पे बना रहे हैं, पावापुर गांव में।
पावापुर गांव में बना रहे हैं। हाँ, इनको सपोर्ट कीजिए, इनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड है, बहुत ही होनहार है। इनको जो है उस लेवल पे प्लेटफॉर्म नहीं मिला, उतना जो है उनको इनको मंच नहीं मिला जितना मिलना चाहिए। जिस प्रकार से ये वायरल हुए थे, जिस प्रकार से इनके अंदर टैलेंट कूट कूट के भरा, अगर मिला होता तो ये आज अपनी पंखों से उड़ रहे होते आसमान में, और हम लोग को इंटरव्यू लेने के लिए जो है बार बार फोन करना पड़ता। दीपक जी लास्ट में कुछ और सुनाइएगा, उसके बाद हम इंटरव्यू खत्म करेंगे।
मैं लास्ट में यही कहना चाहता हूँ भैया कि जिन मैं तो अभी झारखंड में हूँ, झारखंड में बहुत सारा लोग वीडियो बनाता है, नागपुरी सॉन्ग, खोरठा सॉन्ग वगैरह वगैरह।
हम्म। हम्म।
अगर किन्हीं को लगे कि दीपक भैया को काम देना है तो यू आर वेलकम.
हम्म।
मैं पैसा नहीं लूँगा आपसे, मैं इस चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि लोग मेरे द्वारा कमाए।
बिल्कुल,
आप देव साहब का एक गाना सुने होंगे कि अपने लिए जिए तो क्या जिए।
वाह।
अगर मेरे पास कला है तो आप लोग बेचिए, लेकिन मैं ज़्यादा नहीं, बस अगर मुझे सौ दो सौ रुपया भी दीजिएगा, जिससे मेरा घर खर्च चल जाए, और मुझे कुछ नहीं चाहिए, लेकिन कोई दे तब ना।
तो कैसा लगा रिपोर्ट कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और दीपक रिक्शा वाले को खूब सपोर्ट कीजिए, खूब प्यार दीजिए, इनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम, जोहार झारखंड।